आज हम बात करने वाले हैं branch personal loan application के बारे में, जहाँ से मुझे पूरे बारह हज़ार रुपये का यहाँ पे loan अप्रूवल हुआ है। आप इसकी रेटिंग देख सकते हैं, फोर पॉइंट फाइव की इसकी रेटिंग है। जो इसके डाउनलोडर है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। जो इसके डाउनलोडर है वो दस मिलियन प्लस डाउनलोडर है। अब बात करेंगे कि दस मिलियन प्लस डाउनलोडर इसके किस वजह से है, वो भी मैं आपको भी आगे चल के दिखा देता हूँ। आप इसकी रेटिंग भी चेक कर सकते हैं, फाइव स्टार में इसकी रेटिंग है। मैंने भी इनको जो रेटिंग दी है आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर आके, मैंने भी इसको फोर स्टार में रेटिंग दी है, क्योंकि फोर स्टार फाइव स्टार में मैंने इनको रेटिंग दी है। इस करके दी है कि जो एप्लीकेशन है ये बहुत अच्छी एप्लीकेशन है, क्योंकि ये एप्लीकेशन सिर्फ पैन कार्ड और आधार कार्ड पे वर्क करती है और ये एप्लीकेशन इंटरनेशनल कंपनी है। ये एप्लीकेशन इंडिया और नाइजीरिया में भी यहाँ पे वर्क करती है। अब मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ। जैसे ही मैं इसको ओपन करता हूँ तो एक से दो मिनट वेट करेंगे। अगर आपको ब्रांच एप्लीकेशन से loan नहीं मिला तो ये वीडियो आपके, आपके लिए बहुत ज़्यादा ही हेल्पफुल होने वाली है। जो मुझे loan मिला था पूरे बारह हज़ार रुपये का यहाँ से loan अप्रूवल हुआ था। ये आप देख सकते हैं जो मेरी ई एम आई पेंडिंग बची है वो अट्ठानवे सौ रुपये पेंडिंग बची है, और जो मेरी ई एम आई बनी थी वो भी मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। जैसे मैं loan वाले सेक्शन पे क्लिक करता हूँ तो मैं यहाँ शेड्यूल पे क्लिक करता हूँ। शेड्यूल पे क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं नवंबर दिसंबर की मेरी ई एम आई जा चुकी है और जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल की मेरी ई एम आई अभी मेरी पेंडिंग पड़ी है। और ये जो मेरी ई एम आई बनी है चौबीस सौ पचास रुपये यहाँ पे ई एम आई आपको दिखा रहा होगा। सिक्स ई एम आई मेरी यहाँ पे बनी थी और वो भी चौबीस सौ पचास रुपये मेरी सिक्स ई एम आई यहाँ पे बनी थी। ये आप देख सकते हैं कि loan बारह हज़ार का सिक्स ई एम आई यहाँ पे बना दी, क्योंकि कई एप्लीकेशन ऐसी हैं जो दस से पंद्रह हज़ार तक का loan देगी, पर वहाँ पे जो आपको ई एम आई बहुत ही कम देखने को मिलेगी। जैसे कि मान ले कोई भी एप्लीकेशन देखते हैं, जैसे मान लो दस से पंद्रह हज़ार का loan देती है तो वहाँ पे तीन हज़ार या पैंतीस सौ चार हज़ार की ई एम आई बना देती है। बाकी ब्रांच एप्लीकेशन loan बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। अगर आपका यहाँ से loan डिक्लाइन या अप्रूवल भी हो जाता है, अगर आपका loan यहाँ पे डिक्लाइन होता है तो आपको उसको कैसे अप्रूवल करवाना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए आपको ये जो टैब देख रहे हो बेल आइकन के साथ वाले टैब पे क्लिक करना है। टैब पे क्लिक करने के बाद आपको हेल्प वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपकी जो यहाँ पे बात डायरेक्ट ही यहाँ पे बात हो जाएगी। उसके बाद लिखा है कस्टमर केयर। जैसे ही आप इस पे बात करेंगे तो आपको एक से दो मिनट के अंदर ही आपकी यहाँ पे बात हो जाएगी। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इनसे कितनी चैट करी थी, क्योंकि किसी टाइम मेरे यहाँ पे loan डिक्लाइन हुआ था, पर मैंने इनसे बात की तो मेरा यहाँ से loan अप्रूवल हो गया था। आप इनसे इस टैब पे क्लिक करके चैट कर सकते हैं और अपना जो loan है यहाँ से अप्रूवल करवा सकते हैं। अगर आपका सिबिल अच्छा है तो आप यहाँ से डेफिनेटली आपको यहाँ से loan देखने को मिल जाएगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे से थोड़ी सी हेल्प हुई हो तो वीडियो को लाइक करके जाना, सब्सक्राइब करना। थैंक यू दोस्तों।